जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं और जो है आपके ऊपर बाबा की और माता रानी की भी कृपा बनी हुई है। तो आज हम जानेंगे, जैसे कि आप सभी के मन में ये सवाल होगा कि हम mehandipur balaji से आते हैं और आने के बाद हमें पता ही नहीं होता है कि पूजा का संकल्प कैसे लें, किन बातों का ध्यान रखें, कैसे पूजा पाठ करें घर में। तो आज आपको इन सारी बातों का पता चलने वाला है। अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी जानकारी मिलेगी। अगर आप पहली बार देख रहे हैं चैनल पे तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। साथ में हमारा जो है इंस्टाग्राम पेज भी है, उस पर भी आप हमें फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए ताकि आपको वहाँ पे भी बाबा से जुड़ी हुई जानकारियाँ मिलती रही। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। mehandipur की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और बरसती तो है ही, क्योंकि आप जो कंटिन्यू हमें इतना प्यार दे रहे हैं, वीडियो को वॉच कर रहे हैं और Share भी करते हैं बहुत से लोग, क्योंकि मेरे को मान लो खुद के पास भी वो भेजते हैं, मेरे पास भी, तो मैं तो चाहता हूं कि बल्कि Share होगी तो उन लोगों के जो लोग, जैसे अब कोई व्यक्ति mehandipur जा रहा है, किसी भी प्रकार की भूत प्रेतों से ग्रस्त है, तंगी है, परेशान है, मान लो उस व्यक्ति को ये नहीं पता लग रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। जैसे बहुत से लोग होते हैं जो प्रथम बार mehandipur balaji जाते हैं और उसके बाद फिर वो वापसी आते हैं, फिर वो क्या कर, वो सोचते हैं कि अभी मान लो किस प्रकार के परहेज करने चाहिए, क्या करना चाहिए, उनके ऊपर तो मैंने वीडियो बना रखी है। अब मैं अब आपको ये बताऊंगा कि जैसे भी हम और, और mehandipur से आने के बाद हमें किस प्रकार जोत लगानी चाहिए, ग्यारह दिन की, इक्कीस दिन की, इकतालीस दिन की, उस पे भी हमने वीडियो बना रखी है। अगर जोत खंडित होती है और बार-बार हो के रुक के चल रही है तो उस पे भी वीडियो बना रखी है। मान लो जितना ट्यूटोरियल है आपकी सुविधाओं के लिए उतना हम दे रहे हैं, बाबा की कृपा के अनुसार ही, माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा के अनुसार ही। तो मैं आज आपको बताऊंगा यही चीज़ें कि अगर आप mehandipur balaji से आ रहे हो और आने उपरांत अगर आपके घर के अंदर आपको किस प्रकार की पूजा का संकल्प लेना चाहिए, क्या उस दौरान हमें hanuman chalisa पढ़नी चाहिए या सुंदरकांड के पाठ करने चाहिए या रामायण का पाठ करना चाहिए, अगर कर भी रहे हैं तो हमें किस प्रकार का पाठ करके चलना चाहिए। सबसे पहली बात तो जो व्यक्ति mehandipur balaji गए हैं तो जो अपने गुरु के अनुसार चाहते हैं या किसी भक्त के अनुसार जा रहे हैं तो वो उन्हीं के अनुसार ही कार्य करते हैं। अगर आप किसी गुरु से जुड़े हुए हो और तो उन्हीं के अनुसार ही आप कार्य कर रहे हो। अगर आप हमारी वीडियो के अनुसार चल रहे हो और पहली बार mehandipur balaji से आप आए हो तो अब हमें अपने घर को किस प्रकार से बनाना है। हमारे घर के अंदर हमें अगर आप अखंड जोत लगा रहे हो तो सुबह शाम का जो भोग लगाते हो, आरती करते हो, अब हमें संकल्प लेना है। संकल्प किस प्रकार का लेना चाहिए? संकल्प में हमें थोड़े से अक्षत लेने हैं, चावल जो कि खंडित नहीं होने चाहिए, और उस चावलों में हल्का सा आपने हल्दी लगानी है। हल्दी लगाकर आपने स्वास्तिक बनाना है प्लेट के ऊपर, किसी भी थाली में, कांसे की, पीतल की थाली के अंदर आपने स्वास्तिक बनाना है और दस रुपये की दरखास्त लेनी है। दस रुपये की दरखास्त क्या होती है? पाँच रुपये की दरखास्त होती थी पहले, सवा दो रुपये की होती थी। उस पर भी हमने वीडियो बना रखी है कि दरखास्त क्या होती है, क्योंकि बहुत से लोग कमेंट कर देते हैं, कई लोग ऐसे कहते हैं कि वीडियो लंबी हो जाती है। तो भैया अब आपके लिए तो चाहे शॉर्टकट है, लेकिन जो व्यक्ति पहली बार जुड़ा है, जो नहीं जानता, उसको भी पूर्ण ज्ञान होना चाहिए। तो दरखास्त की वीडियो भी हमने बना रखी है, दरखास्त क्या होती है। उस दरखास्त को लेने के बाद श्री बालाजी महाराज की शक्तियों से आह्वान करना है कि हे mehandipur की सच्ची शक्तियों, हे बाबा, मैं सच्चे मन से अपने परिवार के साथ जो रोगी है उसको भी समक्ष बिठाकर, उसको भी समक्ष बिठाकर इस प्रकार का संकल्प लीजिए। स्त्री हो या जेंट्स हो, दोनों ही
तो क्या उनके हाथ में देने हैं ये या मतलब अपने आप कोई भी ले परिवार
कोई भी व्यक्ति ले सकता है, लेकिन उसका समक्ष वहीं पर होना अनिवार्य है।
अनिवार्य
तो आपने कहना है कि हे बाबा, मैं आपकी कृपा का पात्र बनना चाहता हूँ। हे भक्त शिरोमणि, हे वीर वीर शिरोमणि, आप जैसा भक्त भी इस संसार में कोई नहीं है और आप जैसा वीर भी इस संसार में कोई नहीं है। मैंने सुना है, अपने बुजुर्गों से जाना है, आपकी जो चरित्र के बारे में सुना है, उनको अपने अंदर धारण करने की मैं प्रथम चेष्टा कर रहा हूँ।
पड़ा है।
हे प्रभु, मैं आपके श्री चरणों का दास हूँ। हे बाबा, मैं श्री चरणों में जुड़ना चाहता हूँ। मेरे घर के अंदर करा कराई, ओपरी पराई, उचाटन, मारासन, तंत्र, अघोर तंत्र, महाचंडी, महाविद्या, माँ मसानी, या जितनी भी इस संसार में अभद्र शक्तियों के माध्यम से, कोई भी ऊर्जा के माध्यम से मेरे घर के प्रति कुछ भी ऐसा कार्य किया हो, तो हे प्रभु, मैं आपका ये पाठ करके आज उस क्रिया को समाप्त करना चाहता हूँ। मैं mehandipur धोख मार के आया हूँ। मैं बाबा के श्री चरणों में अपनी उनकी धूली मस्तक पर लगा कर आया हूँ और बाबा का ये संकल्प ले रहा हूँ कि मैं 21 दिन या 41 दिन या 11 दिन का ये पाठ का संकल्प होगा। अब उस पाठ के संकल्प में आप सुंदरकांड का पाठ भी कर सकते हो, hanuman chalisa का पाठ भी कर सकते हो, सो hanuman chalisa का भी पाठ कर सकते हो कि मैं सो hanuman chalisa एक ही दिन में पढ़ूंगा। तो इस प्रकार का पाठ भी आप कर सकते हो। और ये लगातार जो संकल्प आपने ले लिया, अगर कोई लेडीज है तो वो 21 दिन का संकल्प ले सकती है। लेडीज अगर जब राज सवल्य होती है तो वो अपने पति के साथ संकल्प ले सकती है उससे पहले, कि मैं इस तारीख को, अगर बीच में आप काउंटिंग कर लेना, कई बार लेडीज प्रॉब्लम आ जाती है, क्योंकि संकट भी कई बार इस तरह गंदा लुच्चा होता है कि वो भी किसी भी प्रकार की लेडीज प्रॉब्लम ले लेता, कर देता है। तो उस दौरान आपको अपने पत्नी का या अपने बच्चे का, या कोई बच्चा नहीं है तो अगर आप ये संकल्प ले सकते हो कि मैं इस दौरान मुंह जबानी रूप से पाठ करूंगी, पुस्तक को हाथ नहीं लगाऊंगी और इस प्रकार का नहा धोकर ही काम करूंगी।
नहा धो के
तो इस प्रकार, क्योंकि भगवान तो भाव के भूखे हैं, ना तो आपके खाने के भूखे हैं। सिर्फ जिस प्रकार से आपने भक्ति को जागृत किया, मान लो आपने प्रभु का पाठ का सिमरन किया, एक पाठ ऐसा होता है जो कि जब आप पाठ करते हो ध्यान कहीं और चला जाता है, तो उस पाठ को नहीं स्वीकार होता जो आपको सच्चे मन से ऊंचे स्वर में जिस पाठ को करने से आपको पसीने आने लग जाएं, तब पाठ ज़्यादा स्वीकार होगा, क्योंकि अंदर अंतर की ऊर्जा निकलेगी बाहर, अंदर की ऊर्जा निकलेगी। जैसे कि हमने मान लो बजरंग बाण का पाठ लिया, निश्चय प्रेम पीति ते विनय करे सन्मान, ते के कार सिद्ध करे जय। तो इस प्रकार से क्या है, आपने पाठ लिया। अब hanuman chalisa का ही ले लो कि जो भी आप कर रहे हो, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा, बोलो उगर स्वभाव से अंदर के अंदर, ताकि आपका पाठ में ही ध्यान रहे। मान लो पाठ से अगर आपने इस प्रकार से पाठ किया तो वो पाठ जो है आपका पढ़ा या पढ़ा एक ही बराबर हो जाता है। क्योंकि जब आप ऊंचे स्वर में पाठ करते हो, जो नकारात्मक ऊर्जा आपके घर के अंदर प्रवेश करने की चेष्टा भी नहीं करती, जो जो नकारात्मक ऊर्जा आप mehandipur balaji छोड़ के आए हो और छोड़ने के दौरान आप जब घर में आप इस प्रकार का पाठ कर रहे हो तो वो आपके घर में प्रवेश करने का भी नहीं सोच सकती। इकतालीस दिन के अंदर किस प्रकार के परहेज करने हैं वो भी मैंने आपको बताया है कि क्योंकि हमारे पीछे वीडियो बनी हुई है इन इन चीज़ों के ऊपर।
वीडियो बनी हुई
जब सुंदरकांड का पाठ करो या रामायण का पाठ भी आप स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ये पाठ जो है बहुत ही उत्तम है। और दुर्गा सप्तशती का भी पाठ कर सकते हो आप, आप दुर्गा सप्तशती का भी पाठ कर सकते हो, दुर्गा चालीसा का भी पाठ कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ तो hanuman chalisa का ही पाठ कीजिए और सौ hanuman chalisa का संकल्प ले लीजिए कि मैं एक दिन में सौ hanuman chalisa का को पूर्ण करूंगा।
पाठ करूँगा।
और अगर सौ नहीं कर सकते तो आप पचास भी कर सकते हो। जबरदस्ती शरीर के साथ नहीं करने चाहिए। भगवान आत्मा जो, क्योंकि उसी की आत्मा है। जब हम कोई भी संकल्प लेते हैं और वो संकल्प को पूर्ण नहीं करा जा सकता और धक्के से पाठ को करते हैं तो वो भगवान को भी तकलीफ होती है अपने बच्चे को तकलीफ देने से। तो इस प्रकार से आप, क्योंकि हमारे कर्मों के अनुसार जो तकलीफ हमें मिली हुई है वो तो मिली हुई है, चाहे वो भूत प्रेत से जुड़ी हुई हो, लेकिन अगर हम कष्ट अपने शरीर को दे रहे हैं तो वो उस कष्ट से, क्योंकि जब कमर से बैठा ना जाए, कहीं शरीर के भारी होते हैं, कईयों का शरीर साथ नहीं देता है, तो वो चाहे छोटा भी संकल्प ले सकते हैं।
टांगे दुखने लगे।
और इस प्रकार का पाठ का कोई भी कर ले, अगर सुंदरकांड के पाठ का भी कर सकते हो आप, आप बजरंग बाण के पाठ का भी कर सकते हो, हनु और hanuman chalisa का भी कर सकते हो। तो इस प्रकार के पाठ में, और पाठ में जब आप करो तो जोत का घी, जोत का तापस आपने अपने शरीर पर धारण करना है। जैसे कि जोत के ऊपर से हाथ नहीं फेरना है जब अखंड जोत लगा रहे हो या कोई भी जोत लगा रहे हो, मर्जी आपकी है। अखंड में लगाने में समर्थवान हो तो अखंड भी लगा सकते हो, अगर नहीं हो तो आप जो है सुबह शाम की भी जोत लगा सकते हो।
सुबह शाम को।
और जोत के दौरान उसका जो तापस है अपने शरीर पर धारण करना है, जो रोगी है उसके शरीर पर भी लगाना है कि बाबा इसे जल्द से जल्द स्वस्थ किया जाए, हम आपकी कृपा के पात्र बनना चाहते हैं, हम धर्म प्रचार हेतु कार्य करना चाहते हैं। इस प्रकार की कामना हेतु आप कार्य कीजिए और इस पाठ को करने से आपको कोई भी नहीं रोक पाएगा, आपके घर में संकट भी प्रभावशाली नहीं हो पाएगा और संकट भी दूर भागेगा, क्योंकि घर को भी तो जगाना है। ये तो है नहीं कि घर उठाकर वहां ले जाओगे, वो तो चावलों के रूप में ले जाते हो, घर के उसारे के रूप में ले जाते हो, लेकिन उस घर के ऊपर कृपा की दृष्टि भी तो रखनी है। मान लो चहीता बनना है बाबा का, तो इस प्रकार के पाठ कीजिए और यकीन मानिए आपकी पूजा स्वीकार होगी और संकट दूर जरूर, जरूर भागेगा आपकी, क्योंकि संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा।
और संकट दूर ज़रूर भागेगा। बलबेड़ा।
संकट ते hanuman छुड़ावे, मन करम वचन ध्यान जो लावे।
मन कर।
जय माता की, जय श्री राम, जय श्री mehandipur की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे।
जय श्री
जय श्री राम।
जय माता।